इस वीडियो में दी हुई जांकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई का उप्योग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछे, अगर आप इस वीडियो को देखर किसी दवाई का उप्योग करते ये पोशन अंतराल को भरने, उर्जा के स्तर को बढ़ाने और व्रिधी और विकास को बढ़ावा देने में मदद करता है। इसमें शक्तिशाली अंटियोक्सिडेंट होते हैं जो शरीर को मुक्त कणों से बचाते हैं और प्रतिरक्षा को बढ़ावा देते हैं। ये तंतरिका उतक के स्वास्थ्य, मस्तिश के कार्य और लाल रक्त कोशिकाओं के उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फाइदों के बारे में। एक, यह एक आहार पूरक है जो समग्र स्वास्थ्य और कल्यान को बढ़ावा देता है। दो, इसमें अंटियोक्सिडन्ट और अंटी इंफ्लिमेटरी गुन होते हैं जो शरीर को फ्री रेडिकल्स और उक्सिडेटिव डामिज से बचाते हैं। तंत्र का उतक के स्वास्थ्य, मस्तिश के कार्य और लाल रक्त कोशिकाओं के उत्पादन के लिए विटामिन बी बारा महत्व पूर्ण है। चार, यह शरीर के रक्षा तंत्र में सुधार करने और प्रतिरक्षा को बढ़ावा देने में मदद करता है। पांच, लाइकोपीन अंटियोक्सिडेंट समर्थन प्रदान करता है और स्वस्थ दिल को बढ़ावा देता है। छे, विटामिन C में शक्तिशाली अंटियोक्सिडेंट होते हैं जो प्रतिरक्षा को बढ़ावा देते हैं। साथ, ये पोशन अंतराल को भरने, उर्जा की स्तर को बढ़ाने और व्रिद्धी और विकास को बढ़ावा देने में मदद करता है। विटामिन D आपकी प्रतिरक्षा में सुधार करने में मदद करता है और शरीर में कैल्शियम अफ्शोशन में सहायता करता है। 10. कैल्शियम आपकी हड्डियों को स्वस्थ रखने के लिए आवश्यक है, जबकि विटामिन D तीन आपके शरीर को कैल्शियम को अफ्शोशित करने और साथ ही आपकी हड्डियों की रक्षा करने में मदद करता है। 11. यहाँ आपकी प्रतिरक्षा को बढ़ाता है, सहन शक्ती में सुधार करता है, स्वस्थ हड्डियों का समर्थन करता है, संग्यानात्मक और हृदय संबंदी स्वास्थे को बढ़ाता है और चमकदार और स्वस्थ त्वचा को बढ़ावा देता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को जरूर लाइक करें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को और नोटिफिकेशन पर सेट करें